नमस्कार दोस्तों, मैं आशीष स्वागत करता हूं आपका पैशन कंपटीशन में सीटेट के PREVIOUS YEAR PAPER के सीरीज में। आज हम लोग डिस्कस करेंगे 24 December 2021 के ईवीएस के पेपर को। ईवीएस में टोटल आपके 30 प्रश्न पूछे जाते हैं दोस्तों, जिसमें से 15 क्वेश्चंस एनसीईआरटी बेस्ड होते हैं और 15 क्वेश्चंस ईवीएस पेडागॉजी के होते हैं। तो आज हम लोग इसके एनसीईआरटी सेक्शन, सेक्शन को डिस्कस करेंगे। चलिए यही तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। पहला प्रश्न है कि वह जंतु कौन सा है जो अपने कानों को अलग-अलग दिशाओं में बहुत अधिक घुमा लेता है, जो बाहर की ध्वनि को इकट्ठा करने में उसकी सहायता करता है। ठीक है, तो आपको बताना है कि वह कौन सा जानवर होता है जो अपने कानों को अलग-अलग दिशाओं में घुमा लेता है। लंगूर, स्लाथ, कुत्ता या फिर बाघ। तो कौन सा होता है दोस्तों? वह होता है आपका बाघ, जिसे टाइगर भी कहते हैं। बाघ एक ऐसा जंतु होता है जो अपने कानों को अलग-अलग दिशाओं में बहुत अधिक घुमा लेता है और बाघ के कान बाहर की ध्वनि के इकट्ठा करने में उसकी मदद करते हैं, उसकी सहायता करते हैं। अगर बाघ के सुनने की क्षमता की बात करें तो इसकी सुनने की जो क्षमता होती है इतना तेज होती है कि वह पत्तों की सरसराहट और घास पर किसी जानवर के हिलने डुलने की आवाज़ में भी फर्क कर सकता है। ठीक है दोस्तों, यहाँ से एक डायरेक्ट प्रश्न भी पूछा गया है कई बार कि वह कौन सा जानवर है जो कि पत्तों की सरसराहट और घास पर किसी जानवर के हिलने डुलने की आवाज़ में फर्क कर लेता है, तो वह कौन है? वह आपका बाघ होता है। और बाघ अपने ताकत, फुर्तीलेपन और अपार शक्ति के कारण ही इसे भारत का राष्ट्रीय पशु घोषित किया गया है। ठीक है दोस्तों, आइए अगला प्रश्न देखते हैं कि उस कार्यकलाप को चुनिए जो अन्य कार्यकलापों से भिन्न है। इस टाइप का प्रश्न अब आपके ऑनलाइन पेपर में एक पूछा ही जा रहा है, जहां पर आपको अपने माइंड का यूज करके उसका हल करना है। ठीक है, जैसे कि चाय बनाना, तैरना, कंघी करना, आटा गूंथना। आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सा एक डिफरेंट है, भिन्न है, अलग है। ठीक है, तो अगर हम चाय बनाने को देखें तो इसमें भी पानी का यूज किया जाता है। तैरने की बात करें तो हम पानी में ही तैरते हैं और आटा गूंथने के लिए भी आपको पानी चाहिए होता है। ठीक है, जबकि कंघी करना इन तीनों से क्या है, अलग है। ठीक है दोस्तों, तो यही क्या है, अलग है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, कॉलम 1 और 2 की मदों का मिलान कीजिए। पहले में पक्षी के नाम दिया है, दूसरे में घोंसले का विवरण दिया है। तो एनसीईआरटी में आपको पक्षी और उसके घोंसलों का विवरण दिया गया है दोस्तों। आप लोग एक बार अच्छे से उस टॉपिक को देख लीजिएगा, यहाँ से एक प्रश्न बनता ही बनता है। चलिए आइए देख लेते हैं, जैसे कि आपका शक्कर खोरा दिया है, कोयल दिया है, कलचिड़ी दिया है और दर्जन चिड़िया दिया है, ठीक है। तो अगर हम शक्कर खोरा की बात करें तो यह क्या करता है, तो यह छोटे पेड़ की डाली पर लटका घोंसला बनाता है और इसमें बाल, बारीक घास, पतली टहनियाँ, सूखे पत्ते, कपड़े के चिथड़े आदि होते हैं, ठीक है। तो ये का कौन सा हो जाएगा, चौथा हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। अगर कोयल की बात करें तो कोयल अपना घोंसला स्वयं नहीं बनाती है, बल्कि कौवा अपना जो घोंसला बनाता है जिसमें वह अंडे देती है, उसी में कोयल भी अपने अंडे को देती है। तो इसका बी का कौन सा हो जाएगा, पहला हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही अगर हम कलचिड़ी की बात करें तो यह क्या करता है, यह सड़क के किनारे पत्थरों के बीच में घोंसला बनाता है तथा उसके ऊपर पौधों की टकनियाँ, जड़ें, बाल, रुई बिछी होना का यूज करता है, ठीक है। तो सी का कौन सा हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा, ठीक है। ऐसे डी दर्जन चिड़िया की बात करें तो झाड़ी पर दो पत्तों को नोकुली नुकीली चोंच से सीकर बनाया गया घोंसला इसका होता है, ठीक है। तो डी का कौन सा हो जाएगा आपका, तीसरा हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। यानी कि दर्जन चिड़िया नाम से स्पष्ट हो रहा है कि यह क्या होता है, दर्जी का काम करता है, यानी कि पत्तियों को सील कर अपना घोंसला बनाता है, ठीक है। आइए मिलान कर देते हैं। तो ए का कौन सा था दोस्तों, ए का शक्कर खोरा, ए का था आपका चौथा, ठीक है। तो ए का चौथा किसमें है, देखिए केवल पहले में है और किसमें है, चौथे में, यानी कि दूसरा और तीसरा तो आपका ऐसे ही गलत हो गया, ठीक। और फिर उसके बाद बी का कौन सा रहेगा, बी कोयल, बी का पहला रहेगा, ठीक है। तो बी का पहला रहना चाहिए, तो बी का पहला किसमें है, तो बी का पहला है आपके चौथे में, तो यानी कि यही इसका सही जवाब हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए सी का पहला, सी का पहला, यहाँ पर सी का दूसरा रहेगा, यहाँ पर गलत टाइपिंग हो गया है, ठीक है। और डी का तीसरा, ठीक है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि तीन खाद्य पदार्थों का ऐसा समूह कौन सा है जिसके प्रत्येक सदस्य में लौह तत्व प्रचुर मात्रा में होता है? तो यह कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है दोस्तों। इसका सही जवाब है पालक, गुड़ और आंवला, ठीक है। तो पालक की अगर बात करें तो पालक में सबसे ज़्यादा आयरन होता है और शरीर में आयरन की कमी होने पर सिर दर्द, हाथ पैरों का ठंडा होना, आंखों के नीचे डार्क सर्कल तथा चक्कर आने जैसी समस्या होती है, ठीक है दोस्तों। तो पालक में आपके सबसे ज़्यादा आयरन होता है। अगर गुड़ की बात करें तो गुड़ में भी आयरन पाया जाता है और आयरन के अलावा इसमें प्रोटीन, कैल्शियम आदि पाया जाता है। और इसी प्रकार आंवला की बात करें तो इसमें भी आयरन होता है तथा इसके साथ ही इसमें विटामिन सी, विटामिन ए तथा कैल्शियम पाया जाता है, ठीक है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं।
हमारे देश के राष्ट्रपति द्वारा पांचवी की पुस्तक में दिए गए पाठ का शीर्षक है, तो उसका शीर्षक कौन सा है? वह है उसी से ठंडा उसी से गर्म। ठीक है, अगर हम बात करें कि वह कौन से राष्ट्रपति थे तो वह थे डॉक्टर जाकिर हुसैन, जो हमारे देश के पूर्व राष्ट्रपति थे, जिनके द्वारा क्या था, उसी से ठंडा उसी से गर्म पाठ का शीर्षक दिया गया है। ठीक है, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। एक कार 1512 किलोमीटर की दूरी को 28 घंटे में तय करती है। इस कार की औसत चाल है। औसत चाल पूछ रहा है दोस्तों, तो औसत चाल बराबर होता है आपका औसत दूरी बट्टा औसत समय। ठीक है, क्या होता है? औसत दूरी बट्टा औसत समय। औसत दूरी दिया है 1512 किलोमीटर, औसत समय भी दे दिया है 28 घंटे, तो आप रख दीजिए दूरी के स्थान पर कितना रखेंगे, 1512 रख देंगे, और समय के स्थान पर कितना रख देंगे, 28 रख देंगे। ठीक है, अब क्या करेंगे, डिवाइड करवा दीजिए, तो सात चौक अट्ठाईस हो जाएगा, सात दूना चौदह होगा, और फिर कितना हो जाएगा, सात एक कम सात, सात छंग बयालीस, फिर कितना हो जाएगा दो सौ सोलह भागे चार, तो कर दीजिए चार पच्चीस बीस, चार चौका सोलह, यानी कि कितना आ गया चौवन मीटर पर सेकेंड। यहाँ पर देखिए चौवन किलोमीटर प्रति घंटा आएगा, कितना आएगा चौवन किलोमीटर प्रति घंटा, क्योंकि दूरी आपका किलोमीटर में है और समय आपका घंटे में है, तो चौवन किलोमीटर प्रति घंटा आ गया। ठीक है, अब हम इसे क्या करेंगे, चूंकि हमारा जो आंसर है वह मीटर पर सेकेंड में है, तो इसे मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो पाँच बट्टा अट्ठारह से गुणा करते हैं हम किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए। तो जैसे ही पाँच बट्टा अट्ठारह से गुणा करेंगे तो यहाँ पर देखिए अट्ठारह कम अट्ठारह, अट्ठारह तिया चौवन। ठीक है, तीन का गुणा पाँच में कर दीजिए, पंद्रह आ गया, यानी कि पंद्रह मीटर पर सेकेंड आपका आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि हमारे देश के एक राज्य में प्रेक्षण करने पर यह पाया गया कि वहाँ के ग्रामीण क्षेत्रों के अधिकांश मकान मजबूत बांस के खंभों पर बने हैं। इनके लकड़ी के फर्श जमीन से लगभग तीन से साढ़े तीन मीटर की ऊंचाई पर बने हैं। मकानों की दीवारों भी लकड़ी की बनी है। यहाँ भारी वर्षा होने के कारण मकानों की छतें सामान्यतः ढालू है। यह कौन सा राज्य हो सकता है? तो यह देखिए कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है दोस्तों, जहाँ पर भी बांस के खंभों के घर बने हो और जमीन से तीन से साढ़े तीन मीटर ऊंचे हो, तो यह ऐसा घर कहाँ पाया जाता है? असम में पाया जाता है। ठीक है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर अत्यधिक मात्रा में वर्षा होती है और अक्सर बाढ़ भी आया करता है, जिस वजह से यहाँ पर अत्यधिक ऊंचाई पर घर बनाया जाता है ताकि घर डूबे ना। ठीक है, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से तीन राज्यों के उस समूह को चुनिए जिनके समुद्र तट बंगाल की खाड़ी पर है। चलिए आइए मैप पर देखते हैं। ये देखिए दोस्तों है हमारे प्यारे भारत का मैप। अगर यहाँ पर हम बंगाल की खाड़ी देखें तो यहाँ पर देखिए आपका ये है बंगाल की खाड़ी, इधर है आपका अरेबियन सी, अरब सागर। ठीक है, बंगाल की खाड़ी के किनारे देखिए कौन कौन से राज्य हैं, तो ये देखिए आपका तमिलनाडु है, इधर आंध्र प्रदेश है, इधर उड़ीसा है और इधर कौन सा है आपका वेस्ट बंगाल है। ठीक है, इसका सही जवाब हो जाएगा आपका आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और उड़ीसा। कौन सा? आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और उड़ीसा। ठीक है, आइए अगला प्रश्न देखते हैं कि झारखंड में ग्राम सभा लॉटरी द्वारा खेती के लिए भूमि का आवंटन करती है। इस भूमि आवंटन में एक विशेष मात्रक यूनिट जिसे टीन कहते हैं का उपयोग किया जाता है। इस मात्रक यूनिट का अर्थ है, इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है कि वह भूमि जिस पर कोई किसान एक टीन बीज बोता है। ठीक है, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि झूम खेती के अंतर्गत झारखंड के किसानों द्वारा अपनाए जाने वाले तरीकों के संबंध में नीचे दिए कथनों पर विचार कीजिए। तो अगर हम झूम खेती की बात करें तो इसमें क्या होता है दोस्तों, इसमें एक फसल कटने के पश्चात ज़मीन को कुछ वर्षों तक आराम के लिए छोड़ देते हैं। फिर उसके पश्चात उसमें जो खरपतवार उग आते हैं उसे काट कर फिर से उसे छोड़ देते हैं। फिर उसमें क्या करते हैं, आग लगा दिया जाता है, जिससे कि क्या होते हैं, वह जल जाते हैं खरपतवार। और खरपतवार जब जल जाता है तो वह खाद के रूप में कार्य करता है। फिर जब बीज बोया जाता है तो उसके लिए खुदाई नहीं की जाती है, बल्कि उसे थोड़ा सा क्या करते हैं, हिला डुला कर उसी में बीज को बो दिया जाता है। ठीक है, तो इसका सही जवाब कौन कौन सा होगा कि एक फसल कटने के लिए पश्चात जमीन को कुछ वर्षों तक आराम कर देते हैं, सही बात है। खरपतवार को उखाड़ कर खेत में जला देते हैं, जिन्हें उखाड़ते नहीं बल्कि काटते हैं। खरपतवार की राख खाद के रूप में कार्य करती है, एकदम सही बात है। जब जमीन खेती के लिए तैयार हो जाती है तो बीज बोने से पहले उसे गहराई तक जो जोता जाता है, तो जी नहीं गहराई तक जोता नहीं जाता है, बल्कि उसे हिलाकर ही उसमें क्या किया जाता है, बीज को बो दिया जाता है। यानी कि ए और सी आपका सही जवाब होगा। ठीक है, कौन कौन सा, ए और सी। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। हमारे देश में आदिवासी हजारों वर्ष पूर्व से कांसे की बनी बहुत सी वस्तुओं का उपयोग करते आ रहे हैं। आज भी हम अपने घरों में कांसे का उपयोग करते हैं। तो निम्नलिखित में से कांसे के बारे में सर्वश्रेष्ठ कथन को चुनिए। आयरन और सिल्वर आदि की भांति कांसा भी एक तत्व है। दूसरा है कांसा एल्युमिनियम, कॉपर और जिंक का मिश्रण है। तीसरा कांसा कॉपर और जिंक का मिश्र धातु है। चौथा है कि कांसा कॉपर और टिन का मिश्र धातु है। तो इसका जो सही जवाब है वह है कि कांसा जो है आपका वह कॉपर और टिन का क्या है दोस्तों, मिश्रण है। किसका किसका, कॉपर और टिन का। ठीक है, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि किसी ट्रेन के मार्ग के समय सारणी का अध्ययन कीजिए। ट्रेन है six three three five Nagercoil express, क्रम संख्या एक से चार तक दिया है। स्टेशन का नाम है गांधी धाम और सूरत। ठीक है, पहुंचने का समय, छोड़ने का समय, यानी कि छूटा कितने हैं, छः बज के पंद्रह मिनट पे दूरी अभी जब छूटा है तब तक तो जीरो किलोमीटर तय किया है और यह गांधीधाम से कहाँ जा रहा है, सूरत जा रहा है और कितना बजे पहुँच रहा है, सोलह पंद्रह पे पहुँच जा रहा है। छूटा कितने बजे है, छः पंद्रह पे पहुँचा कितने बजे है, सोलह पंद्रह, यानी कि चार बज के पंद्रह पी एम पे पहुंचा है, ठीक है। और इस बीच उसने कितनी दूरी तय की है, पाँच सौ तीस किलोमीटर की दूरी तय की है, ठीक है दोस्तों। तो हमको चाहिए क्या, हमको बताना है कि उपरोक्त टेबल के आधार पर इन दोनों स्टेशनों अर्थात गांधीधाम और सूरत के बीच ट्रेन की औसत चाल, तो औसत चाल बराबर क्या होता है, औसत दूरी बट्टा औसत समय। दूरी हमें पता है, समय निकालना है। तो जब आपके पास छोड़ने का समय और पहुंचने का समय ज्ञात हो तो आप पहुंचने के समय में से छोड़ने के समय को घटा दीजिए, ठीक है दोस्तों। क्या करिए, पहुंचने के समय में से छोड़ने के समय को घटा दीजिए, तो पंद्रह में से पंद्रह जाएगा जीरो और फिर उसके बाद यहाँ का आ जाएगा सोलह में से छः गया दस, ठीक। तो यानी कि दस घंटा का आपका क्या आ जाएगा, समय आ जाएगा टोटल लगा, ठीक। तो अब निकाल लीजिए औसत चाल बराबर क्या हो जाएगा, दूरी, दूरी कितना है पाँच सौ तीस, समय कितना लगा है दस घंटा, जीरो से जीरो कट गया, यानी कि तिरपन किलोमीटर पर घंटा लगेगा, ठीक है। कितना, तिरपन किलोमीटर पर घंटा इसका सही जवाब होगा। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। कन्नौज शहर इत्र के लिए प्रसिद्ध है। यह शहर भारत के एक राज्य का जिला है जिसका नाम है। तो जो बच्चे यूपी के होंगे उन्हें तो पता ही चल गया होगा कि कन्नौज कहाँ का है। तो यह यूपी का एक जिला है जो कि इत्र नगरी के नाम से जाना जाता है, खुशबुओं का शहर के नाम से जाना जाता है, ठीक है दोस्तों। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि नीचे दी गई सारणी में नई दिल्ली में पेट्रोल और डीजल के मूल्यों का अध्ययन कीजिए, ठीक है। तो डीजल और पेट्रोल का नाम दिया गया है यहाँ पर, ठीक है। दो हज़ार बीस में एक लीटर का मूल्य कितना था डीजल का, इक्यासी। दो हज़ार इक्कीस में एक लीटर डीजल का मूल्य कितना हो गया, नब्बे रुपया बहत्तर पैसे। ऐसे ही पेट्रोल का मूल्य दो हज़ार बीस में कितना होगा, बानवे रुपया, और दो हज़ार इक्कीस में कितना हुआ है, एक सौ दो रुपया बारह पैसा, ठीक है। तो आपको बताना क्या है, एक वर्ष में डीजल और पेट्रोल के मूल्यों में वृद्धि की दर बताना है। तो जो बच्चे मैथ के होंगे उन्हें तो आसानी से वो देख कर निकाल लेंगे, लेकिन जो मैथ के नहीं उन्हें थोड़ी कठिनाई होगी। तो आपको एकदम सिंपल मेथड में बता रहे हैं, आपको क्या करना है, जो वर्तमान मूल्य है और जो बढ़ा मूल्य है, तो जो बढ़ा मूल्य है उसको पहले लिख लीजिए और जो वर्तमान मूल्य है उसको उसमें से घटा दीजिए और वर्तमान मूल्य से डिवाइड करवा के सौ से मल्टीप्लाई करवा दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। नब्बे रुपया बहत्तर पैसे में से इक्यासी पैसे को, इक्यासी रुपये को घटाएंगे तो कितना आ जाएगा इधर, इधर देखिए पॉइंट सेवन टू ऐसे ही लिख देंगे, दस में से एक गया नौ और फिर यहाँ पर कितना आ जाएगा, आठ में से आठ गया जीरो, यानी कि नौ रुपया बहत्तर पैसा बट्टा कितना हो जाएगा इक्यासी, नौ रुपया बहत्तर पैसा बट्टा इक्यासी गुणे सौ, ठीक है। इसमें जब सौ से गुणा करवा देंगे तो ये नौ दशमलव हट जाएगा, तो कितना जाएगा नौ सौ बहत्तर बट्टा कितना हो गया आपका इक्यासी। डिवाइड करवा दीजिए, नौ से काट दीजिए, नौ नौ इक्यासी, यहाँ पर नौ एकम नौ, नौ आठ बहत्तर, फिर नौ से काटिए, नौ एकम नौ दो अट्ठारह, यानी कि बारह परसेंट आ गया, ठीक है। यानी कि डीजल में कितना बढ़ोतरी हुआ है बारह परसेंट। बारह परसेंट किस में है देखिए दोस्तों, इसमें भी है, इसमें भी है। अब पेट्रोल का निकाल लेते हैं। पेट्रोल में क्या करेंगे, एक सौ दो रुपया बारह पैसे में से घटा देंगे नाइन्टी टू, बट्टा क्या हो जाएगा नाइन्टी टू इंटू हंड्रेड, ठीक है। आप घटाइए तो कितना आ जाएगा आपका, आ जाएगा बारह पैसा, और फिर यहाँ पर दो में से दो गया जीरो, दस में से नौ गया एक, यानी कि दस दशमलव एक दो बट्टा नाइन टू इंटू हंड्रेड, ठीक है दोस्तों। गुणा करवा दीजिए तो कितना आ जाएगा एक हज़ार बारह बट्टा नाइन टू, ठीक है। अब डिवाइड करवा दीजिए तो कितने से कटेगा यहाँ पर देखिए, इसको काटिए, ये चार से कट जाएगा, चार दूना आठ और चार तेई बारह, ठीक है। इसे भी काटिए, चार दूना आठ, चार पचे बीस, चार तेई बारह, ठीक है। फिर इसे जब काटेंगे तेईस एक कम तेईस, तेईस एक कम तेईस, यानी कि ग्यारह परसेंट, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, बारह परसेंट और ग्यारह परसेंट, ठीक है दोस्तों। आइए अगला प्रश्न देखते हैं और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है कि भारतीय में त्योहारों का एक समूह जो पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है तो कौन सा माना जाता है, वह मनाया जाता है आपका होली, रक्षाबंधन और गुरु नानक जन्मदिन, ठीक है दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।